वंदे मातरम युवा साथियों, विशेषकर ऐसे युवा साथी जो बैंकिंग क्षेत्र में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट या एक वैकेंसी निकली है, जिसका जो नाम है मैं आपको बता दूंगा। उसकी जो तारीख है, अब recruitment for junior associates customer support and sales, ये जो है एडवर्टाइज है जूनियर एसोसिएट्स के पद के लिए, और जिसके लिए online registration of application and payment है, वो फीस पेमेंट फीस का जो भी ये कार्य है वो सत्रह ग्यारह से शुरू हो जाएगा, यानी कल से ये फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे और सात बारह तक फॉर्म भरे जाएंगे। और इसके लिए जो भी है ये एक तरह से क्लरिकल, जो क्लरिकल ग्रेड होता है उसकी वैकेंसी है। Application are invited from eligible Indian citizens for appointment as junior associate customer support and sales in clerical cadre in the State Bank of India. Candidates can apply for vacancies in the one state या यूटी ओनली, यानी एक आपको एक ही राज्य में आवेदन करना है। Candidate can appear for the test only once under the this recruitment project, यानी एक बार ही आप उस टेस्ट में भाग ले सकते हैं। और candidate applying for vacancies of a particular state should be proficient यानी रीडिंग, राइटिंग और speaking and understanding in the specified opted language of that state या यूटी, यानी जिस राज्य के लिए आप भर रहे हैं वहाँ की जो भी लोकल लैंग्वेज वगैरह है वो आपको आनी चाहिए, उसमें आपको रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग वगैरह अंडरस्टैंडिंग है वो सारी होनी चाहिए। तो कहने का मतलब है आप जिस राज्य से संबंधित है, जहाँ की भाषा आप जानते हैं, उसी राज्य के लिए आप अप्लाई करें। अब आगे इसमें जो post की जो है वो सारी डिटेल्स यहाँ दी हुई है कि जैसे वैकेंसी सर्कल के हिसाब से दी हुई है, अहमदाबाद सर्कल है जिसमें गुजरात शामिल है, यहाँ जैसे 820 पद है वो तो कैटेगरी वाइज है, एससी के, एसटी के, ओबीसी के, ईडब्ल्यूएस के, जनरल के, कुल मिलाकर 820। इसके अलावा जो भी अन्य जो पद है, बैकलॉग की वैकेंसी भी है, पीडब्ल्यूबीडी यानी जो दिव्यांग लोग हैं उनके लिए भी वैकेंसी है, ईएसएम के लिए भी है। इस तरह से अमरावती जो सर्कल है जिसमें आंध्र प्रदेश शामिल है, बेंगलुरु, कलकत्ता का जो कर्नाटक का है उसमें 450 है, भोपाल मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के लिए उसमें दो सौ अट्ठासी और दो सौ बारह है। इस तरीके से राजस्थान की बात करें तो यहाँ मैं आपको बता दूँ जयपुर सर्कल है, जयपुर सर्कल में राजस्थान है और इसमें काफ़ी बम्पर वैकेंसी है, यानी 940 वैकेंसी है जिसमें एक सौ उनसाठ, एक सौ बाईस, एक सौ अट्ठासी, चौरानवे और तीन सौ सतहत्तर ये कैटेगरी वाइज जनरल ईडब्ल्यूएस वगैरह की है। और इसके अलावा अलग अलग जो भी सर्कल है उसके हिसाब से ये टोटल वैकेंसी जो यहाँ है वो आठ हज़ार दो सौ तिरासी है। यहाँ आप देखेंगे तो आठ हज़ार दो सौ तिरासी वैकेंसी है, काफ़ी बड़ी संख्या में वैकेंसी है। और इसमें कैंडिडेट वो has to candidate has to opt one language, आपको एक भाषा चुननी है at the type of online application for the from local language, यानी आपको जो भी लोकल लैंग्वेज उसमें से एक भाषा चुननी है। इसके अलावा जो भी राज्यवार जो भाषा है वो आप देख लें।
एक व्यक्ति को केवल एक ही सर्कल या राज्य में फॉर्म भरना है। अब एज लिमिट की बात करें तो एक चार दो हज़ार तेईस को नॉट बिलो ट्वेंटी ईयर्स यानी बीस साल से कम नहीं होनी चाहिए और not above twenty eight years यानी अट्ठाईस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। किस तारीख को? एक चार दो हज़ार तेईस को। यानी कि कोई भी कैंडिडेट है वो दो चार उन्नीस सौ पंचानवे से पहले उसका जन्म नहीं होना चाहिए और एक चार दो हज़ार तेरह तीन के बाद का जन्म नहीं होना चाहिए। एक चार दो हज़ार तीन के बाद का जन्म होगा तो वो बीस साल का नहीं होगा और अगर उससे नाइन्टी फाइव से पहले का जन्म है तो अट्ठाईस साल से ज़्यादा हो जाएगा। तो आपका अगर डेट ऑफ बर्थ है दो चार उन्नीस सौ पंचानवे से एक चार दो हज़ार तीन के बीच में है, दोनों डेट उसमें शामिल है, वो डेट बोथ डेज इंक्लूसिव यानी ये दोनों तारीखें शामिल है। अगर इस दरमियान आपका जन्म है, है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा जो भी एज लिमिट है, अपर लिमिट है, उसमें एस टी एस सी को पाँच साल, ओ बी सी को तीन साल, जो भी पी डब्ल्यू डी है जो यानी दिव्यांग है उनको दस साल, और जनरल के दिव्यांग और ई डब्ल्यू एस वाले, और एस टी एस सी के दिव्यांग उनको पंद्रह साल और ओ बी सी के उनको तेरह साल। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन वगैरह उनको भी छूट है। इसके अलावा विधवा जो डाइवोर्स है या वुमन वगैरह है इनको सात साल की एक्स्ट्रा छूट है, यानी एज लिमिट ऑफ पैंतीस प्लस जो भी है वो। तो ये सारी वो उम्र वगैरह उसका क्राइटेरिया आप देख लें। इसके बाद में डिसेबिलिटी जो है, जो भी दिव्यांग जो लोग हैं, reservation for person with benchmark disability, उनके लिए चार परसेंट ओरिजिनल रिजर्वेशन होगा। तो जो भी कैटेगरी होगी उसकी में रिजर्वेशन होगा। यहाँ से आप देखेंगे तो ये पूरी कैटेगरी इसी में ओरिजिनल जो दिया हुआ है, जैसे इस कैटेगरी में यहाँ इस तरीके से यहाँ जो बी पी डब्ल्यू बी डी इसमें वी आई यानी विजुअली इम्पेयर्ड है, हीयरिंग इम्पेयर्ड है, एल डी है, लोकोमोटिव डिसेबिलिटी है, यानी जो भी है उसके हिसाब से इसकी जो भी सीटें हैं वो निर्धारित की गई है। तो जो भी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है कैंडिडेट के लिए वो है। आगे बात करेंगे जो भी list of medium of examination for according to the state, यानी किस स्टेट में आप किस किस भाषा को चयन कर सकते हैं। तो जैसे बिहार वगैरह है जिसमें हिंदी इंग्लिश कर सकते हैं, छत्तीसगढ़ हिंदी इंग्लिश, अधिकांश राज्यों में हिंदी इंग्लिश, गुजरात में हिंदी इंग्लिश गुजराती में आप ऑप्ट कर सकते हैं, हरियाणा में हिंदी इंग्लिश पंजाबी में, हिमाचल में हिंदी इंग्लिश। इस तरह से अगर राजस्थान की बात करें तो हिंदी और इंग्लिश में आप फॉर्म भर सकते हैं या लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। अब सिलेक्शन का जो प्रोसीजर है वो क्या रहेगा, तो selection will be will consist of online test, preliminary और मेन एग्जाम, यानी एक तो प्री होगा और एक मेन होगा, दो स्टेप में एग्जाम होंगे। And test for specified opted local language, और लोकल लैंग्वेज के लिए अलग से टेस्ट होगा। अब जो फर्स्ट फेज होगा प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा, यानी प्री टेस्ट होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, उसके लिए consisting of objective test four hundred marks, सौ नंबर का पेपर होगा, सौ ही प्रश्न होंगे और एक घंटे का समय होगा, जिसमें जो प्री एग्जाम होगा इसका, और जिसमें लिखा हुआ है कि the test will be of one hour duration of consist of three section. कौन से सेक्शन होंगे? पहला सेक्शन होगा इंग्लिश लैंग्वेज का, जिसमें 30 प्रश्न होंगे, 30 अंकों के, 20 मिनट में आपको करने हैं। न्यूमेरिकल एबिलिटी में आपको 35 प्रश्न होंगे, 35 मार्क्स के होंगे और 20 मिनट में करना है। तो टाइम इसमें बहुत कम होता है, तो आपकी अगर प्रैक्टिस अच्छी है तभी आप कर पाएंगे। रीजनिंग एबिलिटी है, उसमें भी आपको 35 प्रश्न होंगे, 35 मार्क्स होंगे और 20 मिनट में, यानी 20 20 20 यानी 60 मिनट एक घंटे में आपको 100 प्रश्न करने हैं। तो काफ़ी टफ काम होता है, इसकी मेरिट भी काफ़ी कम जाती है क्योंकि प्रश्न ज़्यादा होता है, समय कम होता है। और each test will have a separate timing as mention above. There will be negative marks for wrong answers in the, और वन फोर्थ मार्क है वो रॉन्ग आंसर के लिए काटा जाएगा, तो ये नेगेटिव मार्किंग होगी। दूसरा जो इसका स्टेप होगा, फेज सेकंड होगा, वो मेन एग्जाम होगा। तो structure of online main examination क्या होगा, इसमें आपके 200 मार्क्स का पेपर होगा, नंबर ऑफ क्वेश्चंस 190 होंगे, समय होगा 2 घंटे 40 मिनट। जनरल और फाइनेंशियल अवेयरनेस के संबंधित 50 प्रश्न होंगे, 50 अंकों के, 35 मिनट में करने पड़ेंगे। जनरल इंग्लिश से वो 40 अंकों की 40 मार्क्स होंगे 35 मिनट में। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है उसमें 50 प्रश्न होंगे 50 अंकों के, 45 मिनट में करने। रीजनिंग और मैन एबिलिटी और कंप्यूटर एप्टीट्यूड, कंप्यूटर से संबंधित रीजनिंग से संबंधित प्रश्न 50 होंगे, 50 और 60 मार्क्स के होंगे। इनके जो मार्क्स है वो एक से ज़्यादा होंगे, बाकी सभी प्रश्न एक एक नंबर के होंगे। और इस तरीके से 190 प्रश्न होंगे और 200 मार्क्स होंगे और 45 मिनट कुल टाइम होगा 2 घंटे 40 मिनट। और इसके बाद में लैंग्वेज का जो भी टेस्ट प्रिफरेंस वाला वो है वो अलग से होगा। तो ये पूरा प्रोसेस हो गया। आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है, उसकी तारीख मैंने आपको बता दी। इसके अलावा जैसे इसकी जो साइट है वो आप और भी डिटेल आप जानना चाहें तो ये पूरी pdf मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दूंगा। इसके अलावा इसकी जो भी वेबसाइट है एसबीआई की, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बाद में यहाँ से जैसे इसका फॉर्म भरना चाहें तो पहले तो ये आपकी टेंटेटिव लिस्ट ऑफ सेंटर्स कहाँ का इसके परीक्षा के केंद्र होंगे। तो जैसे अंडमान निकोबार में पोर्ट ब्लेयर होगा, आंध्र प्रदेश में काफ़ी आनंदपुर है वगैरह। ये राजस्थान की बात करें अपन तो राजस्थान में अजमेर है, बीकानेर है, हनुमानगढ़ है, जयपुर है, जोधपुर, कोटा, सीकर और उदयपुर, ये टेंटेटिव यानी संभावित परीक्षा के केंद्र है। इसके अलावा राज्यवार अलग अलग केंद्र होंगे, जैसे पंजाब की बात करें तो अमृतसर, बठिंडा, जालंधर, मोहाली, पटियाला वगैरह ये केंद्र होंगे। तो ये तो हो गए परीक्षा के संभावित केंद्र। इसके बाद में जो भी फॉर्मेट वगैरह है वो दिए। अब हाउ टू अप्लाई, तो आपको एसबीआई की जो साइट है इस पर आपको लॉगिन करना है। जैसे bank dot S B I dot web careers, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके अलावा स्क्रॉल डाउन और क्लिक ऑन रिक्रूटमेंट आपको करना है तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो रिक्रूटमेंट आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैं इसको आप एक बार जैसे यहाँ इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको ये जो साइट है यहाँ एसबीआई की जो साइट है इस पर ले जाएगा, S B I dot bank dot S B I web career इस पर। और यहाँ आपके सामने अलग अलग तरह के जो ऑप्शन होंगे, जैसे यहाँ है रिक्रूटमेंट फॉर जूनियर।
associate customer support and sales, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर ये है। अब यहाँ से आपको अप्लाई करना है, इस पर क्लिक करते ही आपके लिए अप्लाई का जो फॉर्मेट है वो खुल जाएगा। लेकिन ये सत्रह तारीख से एक्टिव होगा। अभी जैसे आज सोलह तारीख है तो ये लिंक एक्टिवेट नहीं है, लेकिन इसकी जो डाउनलोड करना चाहें आप इसकी एडवर्टाइजमेंट, तो इंग्लिश में आप यहाँ से डाउनलोड करनी है। इसके नीचे ऑनलाइन अप्लाई का जो लिंक है वो सत्रह ग्यारह से काम करेगा। तो यहाँ मैं जैसे क्लिक करूँगा ऑनलाइन अप्लाई पे, तो इस तरीके से ये साइट पे तो ले जाएगा, लेकिन लिंक अभी काम नहीं कर रहा है। जो कमेंसमेंट ऑफ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो सत्रह ग्यारह से होगा। क्लोजर ऑफ रजिस्ट्रेशन है वो सात बारह तक होगा, यानी सात बारह तक, सात दिसंबर तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और क्लोजर ऑफ एडिटिंग एप्लीकेशन है वो भी सात बारह तक है। और last date for printing of application है वो बाईस बारह तक आप एप्लीकेशन प्रिंट कर लें। ऑनलाइन पेमेंट है वो ग्यारह सत्रह ग्यारह से लेकर के सात बारह तक कर सकते हैं। अब जैसे ही आप ये रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा तो यहाँ आपको क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन आपको क्लिक करना है। हालांकि ये कल से शुरू होगा, तो अभी जैसे application is not yet started, यानी अभी शुरू नहीं हुआ है, तो जब भी ये कल से शुरू हो जाएगा तो आपको यहाँ से क्लिक करते ही सीधा ये आपको जो भी रजिस्ट्रेशन के साइट पे ले जाएगा और वहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अगर रजिस्ट्रेशन कर लिया उसके बाद में आपको लॉगिन करना है, तो यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी थी स्टेट बैंक में। मैंने आपको बताया कि एक बम्पर वैकेंसी है स्टेट बैंक में, वो आई है। जो आप अगर ये पात्रता रखते हैं और अगर आप चाहते हैं तो रिक्रूटमेंट ऑफ जूनियर एसोसिएट है, वो आप फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें। और ये कल से फॉर्म शुरू हो जाएंगे और सात बारह तक यानी सात दिसंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे। तो आप ऑनलाइन जो भी भरना चाहें वो भर सकते हैं। ये पूरी pdf है, मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दूंगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। इसी तरह की अपडेटेड जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।